दिवाले और छट पर बिहार आने वाले लोगों के लिए परिशानी बढ़ सकती है एक तरफ बिहार में आने वाले सभी ट्रेनों में सीटे फुल है तो वहीं एरलाइन्स कम्पनियों ने फ्लाइट का किराया पांच गुना तक बढ़ा दिया है 31 अक्चूबर को दिल्ली से पतना का किराया 23,877 रुपे तक पहुच गया है यह सामाने दिनों से चार गुना है जबकि उस दिन दुबई से पतना का किराया मात्र 18,111 रुपे है वहीं चट से ठीक एक दिन पहले 6 नवंबर को दुबाई से पटना की फ्लाइट का किराया 15,906 रुपए जबकि दिल्ले से पटना का किराया 17,191 रुपए तक है मुंबाई से पटना का किराया 28,000 तक पहुच गया है बैंगलूरू, हैदराबाद और दूसरे शहरों से भी पटना का किराया दो गुना से अधिक है हलाकि भारतिय रेलवेरी फेस्टिब सीजन में यात्रियों की भीड को देखते ही वे 100 स्पेसल ट्रेनों के चलाने का फैसला किया है दिल्ली से पैसट स्पेसल ट्रेन प्रती दिन चलेगी इसके लिए पतना जंगसन, दानापूर स्टेशन और राजेंद्रो नगर टर्मिनल पर अतरिक्त बुकिंग काउंटर खोले जाएंगे अभी पतना जंसन पर 4, दानापूर में 3 और राजेंद्रो नगर टर्मिनल पर दो काउंटर खोलने का निर्न लिया क्या है जरुरत पढ़ने पर काउंटर को बढ़ाया भी जा सकता है दिपावली और छठ में पतना आने वाली और यहां से जाने वाली याच्यों से अधिक किराया वसूले के लिए ही इंडिगो और इस्पाइजेट ने 27 ओक्टूबर से 16 जोडी और विमानों का ओपरेशन सुरू कर दिया है पहले पतनाई अरपोर्ट से 33 जोडी विमानों का ओपरेशन होता था लेकिन रवीवार से 49 जोडी हो किया है याच्यों को लगा था कि विमानों की तादाद बढ़ने से किराय में कमी होगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ पतनाई अरपोर्ट पर 26 अक्टूबर तक यहाँ से 33 जोडी विमानों का ओपरेशन हो रहा था लेकिन अब यहाँ से 49 जोडी फ्लाइट का विंटर शेडियूल जारी किया क्या है 12 नवंबर से विस्तारा की दो फ्लाइट एयर इंडिया में मर्ज हो जाएगी 11 नवंबर से विस्तारा बंद हो जाएगी इस बीच इंडियो ने 6 और इस पाइस जेट ने 10 नई जोडी फ्लाइटे शुडू की है इस पाइस जेट की 9 जोडी फ्लाइटे 15 नवंबर तक ही ओपरेट होगी पटना एयर पोर्ट का नया टर्मिनल नय साल तक तयार हो जाएगा एयर इंडिया ने 8 जोडी विमानों का स्लोट लिया है उधर इंडियो ने जैपूर पटना जैपूर के बीच एक फ्लाइट का स्लोट 30 नवंबर से 39 मार्ज तक के लिए लिया है लेकिन इसकी बुकिंग अभी सुरू नहीं हुई है आपको बता दे कि दिपावली और छट पुजा को लेकर इस्पेसल च्रेनों की संख्या लगातार बढ़ाई जा रही है कोटा दानापूर इस्पेसल कोटा से रविवार और गुरुवार को रात 9 बज कर 25 मिनट पर खुल कर अगले दिन रात 8 बजे दानापूर पहुचेगी दानापूर कोटा इस्पेसल सोंबार और शुक्रवार को दानापूर से राद साढ़े नौ बजे खोल कर अगले दिन राद के 10 बच कर 25 मिनट पर कोटा पहुचेगी न्यू जल्पाई गुडी पतना इस्पेसल न्यू जल्पाई गुडी से शनिवार की सुबह 5 बजे खोल कर शाम के 5 बच कर 40 मिनट पर पतना जंसन पहुचेगी पटना न्यूजल पाई गुडी इस्पेशल शनिवार को पटना जंसन से शाम साड़े साथ बजे खुल कर अगले दिन सुभर साड़े नौ बजे न्यूजल पाई गुडी पहुचेगी इन दोनों के अलावा कटिहार दौरम मधेपूरा कटिहार इस्पेशल और कटिहार छप्रा कटिहार इस्पेशल का परिचालन होगा